नमस्कार and welcome to Study Glows my dear friends. सबसे पहले तो a very very happy new year to all my dear friends. मेरी यही प्रार्थना है कि ये 2024 जिसकी आज से शुरुआत हुई है, ये साल अभी तक का आपका सबसे बेस्ट ईयर साबित हो, health wise, wealth wise, emotionally, spiritually, physically, family wise, right, socially, हर एक लेवल पर आपको सफलता मिले, यही मेरी प्रार्थना है, यही मेरी दुआ है। दोस्तों, यूएसए की नेवी ने एक बहुत ही इंपॉर्टेंट मिशन रेड सी में कंडक्ट किया। इसमें यूएसए की जो नेवी है उसको सफलता भी मिली है। आज हम इसी मिशन के बारे में बात करने वाले हैं कि कैसे यूएसए ने अपनी लीडरशिप क्वालिटीज जो हैं वो रेड सी में डिस्प्ले की। दोस्तों, लीडरशिप की बात आई है तो let me quickly inform all of you कि we have launched limitless leadership program. ये एक ऑनलाइन कोर्स है। ये कोर्स मैंने ही डिजाइन किया है और इस कोर्स के साथ जुड़ी हुई सारी डिटेल्स आपको हमारे मोबाइल ऐप पर मिल जाएगी। डेमो वीडियोस भी अवेलेबल हैं, आज ही इस कोर्स को अवेल जरूर कीजिएगा। इसके साथ if you want to get in touch with me तो ये हैं मेरे सोशल मीडिया के हैंडल्स। तो दोस्तों, जो लेटेस्ट खबर है, जो लेटेस्ट अपडेट है, it is about a ship. आप जानते होंगे कि रेड सी में पिछले कुछ हफ्तों से बहुत बड़े इश्यूज जो हैं वो चल रहे हैं। तो ये एक बहुत बड़ी शिप है, आप देख सकते हैं, राइट, इसका नाम है मैर्स्क और ये मैर्स्क हैंगजाव नाम की जो एक शिप है ये सिंगापुर से निकली, इसके ऊपर सिंगापुर का ही फ्लैग था। बेसिकली एक डेनमार्क की कंपनी है जो इसकी ऑनर भी है इस कंपनी की और इसको ऑपरेट भी करती है। ये कंटेनर शिप है, तो कंटेनर्स लेकर एक जगह से दूसरी जगह पर जाती है। तो ये शिप के साथ ऐसा हुआ कि जैसे ही ये शिप जो है वो रेड सी में एंटर होती है तो रेड सी में इस पर एक बहुत बड़ा अटैक हो गया। और याद रखिए कि it's not just any other ship, right. ये जो कंपनी है ना मैर्स्क, ये दुनिया की टॉप कार्गो शिपिंग कंपनी में से एक है। तो जब आप इतनी बड़ी कंपनी की इतनी बड़ी शिप पर अटैक करते हैं तो आप दुनिया भर पर एक प्रकार का इनडायरेक्ट अटैक कर रहे हैं, राइट। दुनिया की बड़ी बड़ी जो दूसरी कंपनीज है वो भी डर जाएगी और छोटी छोटी कंपनीज जो हैं तो उनके ऊपर भी इसकी इंपैक्ट आएगी और इसी के साथ आप पूरी दुनिया के ट्रेड को डिस्टॉर्ट करने की कोशिश कर रहे हैं। तो ये चीज जो है ये हाउथी रेबल्स ने की रेड सी में। चलिए सबसे पहले तो इस क्षेत्र को एक बार देख लेते हैं। तो यहां पर आप देख सकते हैं this is Arabian Sea here, यहां पर गल्फ ऑफ एडन है और अरेबियन सी से आपको अगर लेट्स से सुएज कैनाल तक या फिर मेडिटेरेनियन सी तक सामान पहुंचाना है तो फिर आप कौन सा रास्ता लेंगे? ये वाला रास्ता लेंगे, राइट। अरेबियन सी से गल्फ ऑफ एडन होकर फिर ये वाला पोर्शन है, इसको कहते हैं बाब अल मंदेब। तो यहां से रेड सी, ये रेड सी है पूरा। तो रेड सी एक एंट्री और एग्जिट का काम करता है। जो सुएज कैनाल है जो यहां पर है इजिप्ट में, तो इसके माध्यम से आप मेडिटेरियन मेडिटेरेनियन सी से रेड सी से होकर अरेबियन सी या फिर अरेबियन सी से होकर Red Sea, then you enter Suez Canal और उसके बाद मेडिटेरेनियन सी। तो इसमें सुएज कैनाल एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। इसके साथ जुड़े हुए इंटरेस्टिंग आंकड़े भी हम डिस्कस करेंगे। दोस्तों, अगर आप कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे हैं तो इस चीज को अच्छी तरीके से देख लीजिए। देखिए, ये जिबूटी के पास में ये बाब अल मंदेब दिखाई रहा है ना, this is a very important entry exit location, right. और यहां पर एक शहर देख सकते हैं, ये कैपिटल है येमन का सना। सना के बाजू में एक कोस्टल सिटी है अल हुदैदा।
तो ये जो अटैक हुआ है वो अल हुदैदा के आसपास से ही मिसाइल्स जो हैं उनको लॉन्च की गई थी। अब इसकी डिटेल्स में हम उतरते हैं, ठीक है। तो ये जो शिप है इसमें चौदह हजार जितने कंटेनर्स थे। सिंगापुर से ये लोड होकर ये शिप जो है वो सुएज कैनाल की तरफ जा रही थी। तभी इस शिप पर अटैक्स हुए और फिर इस शिप ने असिस्टेंस मांगा कि भाई हमारी कोई हेल्प कर दीजिए, हमें मिलिट्री सपोर्ट चाहिए। तो फिर यूएसए की नेवी जो है वो एक्शन में आ जाती है और ये जो शिप है इस पर दो anti ship ballistic missiles launch की गई, लेकिन यूएसए की मिलिट्री, यूएसए की नेवी यहां पर एक्टिव हो चुकी थी। तो यूएसए की मिलिट्री ने ये दोनों की दोनों जो मिसाइल्स हैं इसको खत्म कर दिया, राइट, इसको डिस्ट्रॉय कर दिया। और उसके बाद क्या था, यूएसए की नेवी जो है वो एंगेज हो गई इस शिप की रक्षा में। हेलीकॉप्टर्स जो हैं वो रिलीज किए गए और फिर ये हेलीकॉप्टर्स जो हैं इन्होंने जो ये हाउथी रेबल्स हैं इनके कुछ वेसल्स थे, छोटी छोटी उनकी जो शिप्स थी, तो ये अटैक करने की कोशिश कर रहे थे। तो हेलीकॉप्टर से धड़ाधड़ यूएसए ने फायरिंग की और ये सेल्फ डिफेंस की एक्ट में ये जो हाउथीज हैं इनकी तीन शिप्स डुबा दी यूएसए की नेवी ने और दस हाउथी रेबल्स जो हैं उनको मार भी डाला। हाउथी अटैकर जो हैं ये जो शिप है उस पर ऊपर चढ़ना चाहते थे, ऑन बोर्ड जाना चाहते थे और फिर ये क्या करते हैं, ये पूरी शिप को हाईजैक कर लेते हैं, फिर इसको रिलीज करने के लिए बहुत बड़े पैसे मांगेंगे, राइट, नेगोशिएशंस चलेंगे, फिर लोग जो हैं उनको बंदी बनाकर रखेंगे। तो इस प्रकार की पायरेट पायरेसी और टेररिज्म ये मिक्स में एक्टिविटीज जो है ये हाउथीज यहां पर कर रहे हैं। जो यूएसए की दो शिप्स हैं, यूएसएस आइजनहोवर और यूएसएस ग्रेवली, तो यहां से हेलीकॉप्टर्स जो है वो रिलीज हुए, राइट, उड़ना स्टार्ट किया और फिर क्या था, धड़ाधड़ अटैकर्स पर अटैक किया। और हाउथी ने भी इस बात को माना है कि भाई हमारी तीन शिप्स जो है वो डुबा दी, हमारे दस जितने हाउथी नेवल पर्सोनल जो हैं वो फिलहाल डेड और मिसिंग हैं। और उन्होंने ये भी माना कि भाई हाउथीज ने कि यूएसए जो है तो उसके साथ हमारी एक मुठभेड़ हुई रेड सी में। हाउथी की बात अगर हम करें, राइट, तो हाउथी इस प्रकार की चीजें इसलिए कर रहे हैं, वो उनका कहना यह है कि भाई हमने वार्निंग दी है कि यहां पर आप मत निकलिए तो भी आप निकल रहे हैं, दिस इज नॉट एक्सेप्टेबल, आप एक टेररिस्ट ग्रुप है, right, you are not a legit nation, और आप इस प्रकार की धमकी किसी को धमकी किसी को देंगे, जो फ्रीडम ऑफ नेविगेशन है उसको हैम्पर करने की कोशिश करेंगे तो फिर इसी प्रकार की चीजें जो है वो आपको फेस करनी पड़ेगी। अब ये अटैक हुआ, इसमें तो यूएसए जो है वो क्लियरली विक्टोरियस साबित हुआ है, इसमें कोई डाउट नहीं है। लेकिन दोस्तों ये एक चिंता का विषय तो डेफिनेटली है कि ये क्षेत्र में इस प्रकार की जो एक्टिविटीज स्टार्ट हुई हैं तो ये एस्केलेट ना हो जाए। मीन इनफैक्ट अब देखिए इसराइल और हमास के बीच में जो युद्ध स्टार्ट हुआ, अब ये एस्केलेट होकर कहां पर आया है, रेड सी में आया है। तो अभी हम नहीं चाहते हैं कि ये फिर पर्शियन गल्फ में भी स्प्रेड हो जाए। और ये येमेन के जो हाउथीज हैं ये अलग अलग वेसल्स को इसलिए टारगेट कर रहे हैं क्योंकि वो ये मान रहे हैं कि इन वेसल्स को टारगेट करके वो हमास को सपोर्ट प्रोवाइड कर रहे हैं। इससे बड़ी बेवकूफी की बात मैंने शायद 2023 में कभी सुनी नहीं होगी। अगर 2023 का काउंटडाउन आए, आए बेवकूफी का एक टॉप लिस्ट बनाया जाए तो I think this is this will be in the very top कि आप हमास की मदद करना चाहते हैं तो आप दूसरे देशों की शिप्स पर अटैक कर रहे हैं। तो ऐसा नहीं लग रहा है इनको कि भाई आप दूसरे देशों को इसमें फंसाएंगे या फिर उन पर अटैक करेंगे तो आप पर और ज्यादा अटैक्स होंगे। लेकिन बेसिकली ये क्या है पता है, ये हाउथी हमास को सपोर्ट करने की बातें कर रहा है, लेकिन खुद का नाम जो है वो ऊपर और खुद को एक बहुत बड़ा एक ऑर्गेनाइजेशन या एक बहुत ही स्ट्रांग ऑर्गेनाइजेशन जो है वो साबित करने की कहीं ना कहीं कोशिश कर रहा है। लेकिन it is basically a suicidal mission to be honest. Houthi actions जो है इसकी वजह से क्या हुआ, देखिए जो सुएज कैनाल वाला रास्ता था ना, इसको बाईपास करके अब दुनिया की बड़ी बड़ी शिपिंग कंपनीज जो है ना, ये केप ऑफ गुड होप वाला रास्ता ले रही है। देखिए आपकी स्क्रीन पर, तो सिंगापुर से कोई शिप निकलती है तो उसके लिए सबसे ईजी रास्ता ये रहता है कि वो इंडियन ओशियन से होकर अरेबियन सी और फिर ये जो हमने देखा ना बाब अल मंदेब से होकर रेड सी और फिर सुएज कैनाल, देन मेडिटरेनियन, और फिर आपको जहां पर यहां पर नॉर्थ यूरोप में कहीं किसी दूसरे देश में जाना है, फॉर एग्जांपल यूके जाना है या फिर डेनमार्क, एनीवेयर, तो ये सबसे बेस्ट रास्ता रहता है। लेकिन अब क्योंकि ये रेड सी में इस प्रकार की चीजें चल रही है तो इनको ये केप ऑफ गुड होप जो वास्को डी गामा वाला रूट था ना, तो वो पूरा रूट जो है वो लेना पड़ रहा है। तो इससे ट्रांसपोर्टेशन का कॉस्ट और समय जो है वो काफी ज्यादा बढ़ चुका है। सुएज कैनाल पूरी दुनिया के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, राइट। रेड सी का एक एंट्री पॉइंट है सुएज कैनाल, और दुनिया का जो ग्लोबल ट्रेड होता है ना, तो उसका लगभग लगभग ट्वेल्व परसेंट जितना जो है वो सुएज कैनाल के द्वारा हैंडल किया जा सकता है। सुएज कैनाल की एक तस्वीर जो है वो आपकी स्क्रीन पर है। ये जो कंपनी है मार्स्क, तो इसने अपने ऑपरेशंस को बाब अल मंदेब वाले एरिया में 48 आवर्स के लिए बंद कर दिया है। देखिए कितने सारे जो एक्सपोर्टर्स हैं, इंपोर्टर्स हैं, तो उनको कितना बड़ा नुकसान सहना पड़ेगा because of this action. USA ने एक ऑपरेशन लॉन्च किया है, इसका नाम है ऑपरेशन प्रॉस्पेरिटी गार्डियन। ये नाम आप याद रखिएगा, इस पर से क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि प्रॉस्पेरिटी गार्डियन या फिर ऑपरेशन प्रॉस्पेरिटी गार्डियन जो है वो किस देश ने लॉन्च किया, तो यूएसए ने लॉन्च किया। किस क्षेत्र के लिए लॉन्च किया तो याद रखिए रेड सी के लिए। किस टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन को कंट्रोल करने या फिर एलिमिनेट करने के लिए या फिर उनकी एक्टिविटीज को न्यूट्रलाइज करने के लिए, तो याद रखिए हाउथी रेबल्स। तो ये ऑपरेशन प्रॉस्पेरिटी गार्डियन जो है, तो इसमें यूएसए ने लॉन्च किया, तो 20 जितने देशों ने कहा कि भाई हाँ, हम आपके साथ कदम से कदम मिलाने के लिए तैयार हैं, राइट। ऐसा अभी वादा किया है, लेकिन बहुत कम देश जो है वो एक्शन ले रहे हैं। उसमें से एक एक्टिव देश की बात करें तो ब्रिटेन है, राइट, इंग्लैंड जो है या फिर UK to be more precise, UK के जो डिफेंस सेक्रेटरी हैं यानी कि वहां के डिफेंस मिनिस्टर, जिनकी तस्वीर आप देख सकते हैं, ग्रांट शैप्स, तो उन्होंने कहा we are willing to take direct action and we won't hesitate to take further action to deter threats to freedom of navigation in the Red Sea. कि रेड सी में एक्शन लेने से ब्रिटेन जो है वो हिचकिचाएगा नहीं अगर आप इसी किसी प्रकार की इस प्रकार की एक्टिविटीज कर रहे हैं, टेररिस्ट एक्टिविटीज, राइट, या फिर फ्रीडम ऑफ नेविगेशन के ऊपर खतरा क्रिएट कर रहे हैं, तो फिर ब्रिटेन जो है वो आप पर एक्शन लेगा। इसके साथ दोस्तों जो ब्रिटेन के फॉरेन मिनिस्टर हैं या फिर फॉरेन सेक्रेटरी, पहले ये प्राइम मिनिस्टर हुआ करते थे, डेविड कैमरॉन इनका नाम है, आपने इनका नाम सुना होगा कि ये यूके के फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर है, लेकिन फिलहाल ये वहां के फॉरेन मिनिस्टर हैं। तो उन्होंने कहा कि भाई मेरी बातचीत जो है वो ईरान के फॉरेन मिनिस्टर के साथ हुई और इस बातचीत में उन्होंने क्लियरली बता दिया है कि रेड सी में हाउथी को कंट्रोल करने में ईरान को एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करना पड़ेगा, राइट। तो देखिए वेस्टर्न वर्ल्ड जो है वो अब ईरान पर, जो देश फॉर यूएसए के तो इतने अच्छे रिलेशन नहीं है, लेकिन ब्रिटेन और दूसरे देशों के रिलेशंस हैं ईरान के साथ, तो वो प्रेशर क्रिएट कर रहे हैं। इसके साथ फ्रांस जो है वो भी यहां पर काफी एक्टिव है, राइट, क्योंकि जिबूटी एक ऐसी जगह है जहां पर फ्रांस, फिर यूके, यूएसए, तो ऐसे बहुत सारे देश जो हैं चाइना का भी यहाँ पर एक मिलिट्री बेस है। तो इनमें से ये अभी तो यूएसए, यूके और फ्रांस ये काफ़ी ज़्यादा एक्टिव हैं when it comes to Red Sea का फ्रीडम ऑफ नेविगेशन। लेकिन अनफॉर्चुनेटली ये बहुत सारे जो यूके के मित्र देश हैं वो अभी भी रिलक्टेंट हैं, वो ओपनली ये एक सपोर्ट जो है वो नहीं दे रहे हैं। तो कहीं ना कहीं इस प्रकार की चीज़ों से भी ये हाउथी रेबल्स जैसे ग्रुप्स जो हैं तो उनको एक प्रकार का उनका कॉन्फिडेंस बूस्टअप होता है कि भाई अगर हम कोई इस प्रकार की एक्टिविटीज़ करेंगे तो फिर कुछ ही देश ऐसे होंगे जो मिलकर काम करेंगे। तो ये मैसेज जो है ये बहुत ही गलत जा रहा है। लेकिन अभी तो यूएसए ने काफ़ी एक अच्छा एक रिजल्ट जो है वो डिलीवर किया है इस छोटे से मिशन से। बट द थिंग इज़ आने वाला समय जो है वो थोड़ा और डिफिकल्ट हो सकता है ऐसा मुझे लग रहा है, क्योंकि हाउथीज जो है वो फिलहाल चुप नहीं बैठेंगे। तो इसके लिए बहुत सारे देशों को मिलकर यहाँ पर ऑपरेशंस कंडक्ट करने की जरूरत है। So that's basically everything in today's discussion, dear friends. Uh, thank you very much for your love and support so far. And I wish you all the best for the year 2024. दोस्तों, लीडरशिप एक ऐसी क्वालिटी है जिसके बेनिफिट्स जो हैं वो हमें हमारे जीवन के सारे अलग अलग ब्रांचेस में मिलते हैं, राइट। चाहे वो पर्सनल लाइफ हो, चाहे वो हमारी इंडिविजुअल लाइफ हो, चाहे हमारी प्रोफेशनल लाइफ हो, सिविल लाइफ हो, हर जगह पर लीडरशिप जो है ये बहुत सारे पॉजिटिव बदलाव हमारे जीवन में कर सकती है। लीडरशिप की वजह से ऐसा नहीं है कि चैलेंजेस नहीं आएंगे। टू बी ऑनेस्ट चैलेंजेस तो हमेशा आते रहेंगे, लेकिन उन चैलेंजेस को हैंडल करने की हमारी क्षमता जो है वो हमारे हाथ में है। और लीडरशिप से आप उन चैलेंजेस को काफी मैच्योरली, काफी अच्छी तरीके से हैंडल कर सकते हैं। So leadership is very very important thing. 2024 की शुरुआत हो चुकी है, राइट। सो आज से ही अपनी लीडरशिप क्वालिटीज जो हैं उस पर काम करना स्टार्ट कर दीजिए और इसमें आपकी मदद करेगा limitless leadership program. And that's basically everything from my side. God bless you all. Thank you very much. Jai Hind.